आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं लड्डू गोपाल की एक सच्ची घटना, जिसको सुनकर आपके दिल में भी लड्डू गोपाल के प्रति प्रेम भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। तो ये जो सत्य घटना है, ये बहुत ही दर्द भरी मर्मस्पर्शी घटना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक कर दिया करिए, चैनल में न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये जो घटना है ये मेरे साथ शेयर की है एमपी से कविता जी। तो कविता जी बताती हैं कि उनके जीवन में लड्डू गोपाल की कृपा कैसे हुई और कैसे उनको लड्डू गोपाल की अनुभूति हुई, मतलब Krapa ki anubhuti हुई। तो वो बताती हैं कि उनके पास जो लड्डू गोपाल हैं ये अभी से नहीं है, ये बहुत पुराने हैं, मतलब उनकी शादी को पंद्रह साल हो गए हैं और ये जो लड्डू गोपाल हैं ये उनके आठ साल पहले आए हैं। तो ये बताती हैं, कविता जी बताती हैं कि ये जो लड्डू गोपाल हैं ये मुझे ऐसे मिले हैं कि ये कहिए कि ये मेरे घर खुद ही आए हैं, मैं इनको लेने नहीं गई, क्योंकि मेरे मन में मैं देखती थी जब तक मेरे घर में लड्डू गोपाल नहीं थे तो मेरे पड़ोस में एक आंटी रहती हैं, उनके घर में बहुत प्यारे से लड्डू गोपाल थे और वो जन्माष्टमी में बहुत अच्छा प्रोग्राम करती थी भजनों का। तो मेरे मन में भी हमेशा आता था कि मेरे मेरे घर भी लड्डू गोपाल आए, लेकिन मैंने किसी से सुना था कि किसी के द्वारा अगर दिए जाएं लड्डू गोपाल तो वो ज़्यादा अच्छे होते हैं, मतलब अपने से ना लेके कोई आपको गिफ्ट में दे। तो मैं भी यही सोचती थी, ले तो मैं बहुत पहले लेती, लेकिन मेरे मन में यही था कि लड्डू गोपाल अगर आपको मेरी सेवा लेना है तो आप मेरे घर स्वयं आइए, मतलब अब किसी से कह भी नहीं सकते ना कि हमको लड्डू गोपाल गिफ्ट कर दो। तो उन्होंने किसी से कहा भी नहीं और बस भगवान से, लड्डू गोपाल से बस प्रार्थना करती थी कि आपको अगर मेरे से सेवा लेनी है, अगर मेरे में अगर आपको थोड़ी सी भी भक्ति दिखती है तो आप भी मेरे घर आओ। तो क्या हुआ था कि एक बार ये गई थी वृंदावन, क्योंकि ये लड्डू गोपाल की, कृष्ण भगवान की बहुत बड़ी भक्त हैं। तो कविता जी साल में एक बार वृंदावन ज़रूर जाती हैं बांके बिहारी के दर्शन करने। और जब बांके बिहारी के दर्शन करने जाती हैं तो वो जो गलियों में लड्डू गोपाल रखे होते हैं ना, तो उनको देखकर इनका बड़ा मन करता है, ये चाहें तो ये तो ले सकती हैं, मतलब पैसे वाली हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन इनके मन में यही है कि कोई मुझे गिफ्ट करे या मुझे कहीं से लड्डू गोपाल मिले तभी मैं अपने घर में लड्डू गोपाल मतलब रखूँगी। जब उनको मेरे से सेवा लेनी होगी तो वो मेरे घर ज़रूर आएंगे, ये भाव है उनके अंदर। तो वो लेती भी नहीं है और बस इंतज़ार करती हैं उस दिन का कि कब मेरे घर में लड्डू गोपाल आएंगे। तो ये सोचिए कि बस अब उनके आ, मतलब इंतज़ार का समय ख़त्म होने वाला था। अब क्या होता है कि जब ये कविता जी अपनी फैमिली के साथ बांके बिहारी के दर्शन करने जाती हैं, अंदर जाती हैं वहाँ पे बांके बिहारी के मंदिर में, बहुत अच्छे से दर्शन होते हैं। उस दिन तो ऐसा रहता है, मतलब इतने अच्छे से दर्शन होते हैं, ना कोई धक्का मुक्की कुछ भी नहीं, जो कि बांके बिहारी के मंदिर में घुसते ही साथ आप कहाँ जा रहे हो, कोई यहाँ से धक्का कोई वहाँ से धक्का, अच्छे से मतलब हम देख भी नहीं पाते, इतनी भयानक भीड़ होती है। लेकिन कविता जी कहती हैं कि पता नहीं उस दिन क्या था ऐसा कि इतने आराम से हम लोगों ने दर्शन किया, इतने अच्छे से दर्शन किए, बिल्कुल सामने खड़े होके कि हम बिल्कुल नज़र से नज़र मिला सकते थे बांके बिहारी के, इतने अच्छे से दर्शन हुए। तो कविता जी कहते हैं कम से कम पाँच दस मिनट हम लोग वहीं पे खड़े होके बिल्कुल आमने सामने भगवान के और दर्शन किए। अब अब उनका मन इतना वो हो रहा था, वो बांके बिहारी के सामने खड़े होके इतना रोने लगी कि बांके बिहारी आप मेरे से सेवा कब लोगे, लड्डू गोपाल के रूप में आप कब आओगे मेरे घर। और खूब रोती हैं ऐसे हाथ ऐसे अपना आंचल फैला के उनके सामने, बांके बिहारी के सामने कहती हैं कि बांके बिहारी मेरा बहुत दिल करता है, बहुत मन करता है कि मैं भी आपकी सेवा करूं और आप मेरे घर आओ, लेकिन मैं ले भी नहीं सकती, बस आपको जब भी मेरे से सेवा लेनी है तो आप आ जाओ ना, बहुत टाइम हो गया, आ, आ जाओ ना बांके बिहारी मेरे घर, ऐसे कहती हैं और बहुत रोती हैं ऐसे करके। तो जब हम भगवान के सामने कोई इतने दीनता से, इतने दुखी मन से, इतने प्यार से अगर उनके सामने जो कोई जो कुछ भी माँगता है ना, निश्चल मन से, बिना कपट के, तो भगवान उसकी ज़रूर सुनते हैं। तो ऐसा समझिए कि कब कविता जी की बात बिल्कुल बांके बिहारी सुन रहे थे कि बस अब तू चिंता नहीं कर, मैं आने वाला हूँ। लेकिन आने वाला हूँ तो कैसे आने वाला हूँ, तो आप सुनिए। तो जैसे ये दर्शन करके और बाहर निकलती हैं, गेट के बाहर निकलती हैं, तो वो जो आ, मतलब गेट नंबर तीन के पास जैसे ही निकलते हैं ना, तो वहाँ पे जो दरवाज़ा है पट्टी सी बनी है, तो वह वहाँ से जैसे ही निकलती हैं तो एक टोकरी में एक प्यारे से मतलब जो उनकी छवि थी बांके बिहारी वाली, काले वाले जो लड्डू गोपाल होते हैं ना, काली छवि, एक तो होते हैं तांबे मतलब सिल्वर वाला और एक वैसे वाले, तो ये जो लड्डू गोपाल उनको उस टोकनी में दिखे, बिल्कुल काले सुंदर से, बहुत अच्छा मेकअप किए हुए और एक टोकनी में फूलों के उसमें रखे हुए थे।
उनको प्रणाम करती हैं वो, और उनके मन में ऐसा आता है कि काश ये मुझे मिल जाते या कि काश मेरे ये घर में रहते, कितना अच्छा रहता। ऐसे एकदम से उनके मन में भाव आता है। अब क्या था, अब वो थोड़ी देर वहाँ पे खड़ी रहती हैं कि क्या पता किसकी हैं ये लड्डू गोपाल और है तो वो अपने हस्बैंड, उनके हस्बैंड थोड़ी आगे चले जाते हैं तो वो आगे से बुलाते हैं कि कविता आप क्या कर रही है वहाँ पे खड़े खड़े इतनी देर हो गई। तो वो कहती हैं रुक जाओ थोड़ी देर रुको मैं आती हूँ। अब वो दस मिनट तक वो खड़ी रहती हैं कि आखिर ये लड्डू गोपाल हैं किसके और कौन यहाँ पे रखे गया है। अब दस मिनट तक खड़े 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 वहाँ पे कोई नहीं आता। ऐसा लग रहा था कि जैसे बांके बिहारी ने खुद कविता जी को वो लड्डू गोपाल दिए हों कि कविता तू परेशान नहीं हो और मैं आ रहा हूँ तेरे घर। तो वो कविता जी भगवान की तरफ देखती हैं और उनका मन करता है कि क्या करूँ, उठा लूँ क्या, मतलब उनको देख के ना ऐसा मन करता है कि उनको उठा के वो गले से लगा लें। इतना मतलब बेचैन सी हो जाती है उनको गले से ले लगाने के लिए, क्योंकि उनकी जो छवि थी बहुत प्यारी, कविता जी के मन में ऐसे बस जाती है कि बस मुझे और कुछ नहीं, बस मुझे यही लड्डू गोपाल चाहिए ऐसे। लेकिन उनके मन में एक ये भी डर रहता है कि क्या पता किसके हैं, कोई रख के गया हो शायद, या कि कोई किसी को जैसे नहीं कि अगर भीड़ में कोई रह जाता है तो हम चले जाते हैं देखने की कोई आ क्यों नहीं रहा है, तो हो सकता है कोई ऐसा ही कोई कर रहा हो कि कोई लेने गया हो अपने किसी भी साथी को। तो तब भी वो उनके हस्बैंड बुलाते हैं कि कविता आ जा, इतनी देर से क्या कर, तो वो कविता जी जो हैं वो अपने हस्बैंड को बुलाती हैं और कहती हैं कि देखो ना मैं दस मिनट से यहाँ पे खड़ी हूँ लेकिन ये लड्डू गोपाल को लेने कोई नहीं आ रहा, कितने सुंदर लड्डू गोपाल है। तो उनके जो हस्बैंड हैं वो कहते हैं कि सुन मैं अभी तेरे को इस ये जो गलियों में लड्डू गोपाल है ना वहाँ से ले देता हूँ, लेकिन किसी के क्या पता किसी के हों, और ऐसे मत कर कि मतलब उनको तो पता चल जाता है कि इसका मन कर रहा है ये लड्डू गोपाल लेने का। लेकिन उसके हस्बैंड जो है कविता जी के मना कर देते हैं कि नहीं क्या पता किसके हैं और कोई रख के गया हो, अभी थोड़ी देर में आ जाएगा वो। उन तो कविता जी जो हैं वो कहती हैं कि ठीक है, अगर मैं ज़बरदस्ती नहीं कर रही हूँ कि मुझे यही लेना है, अगर कोई आ जाता है तो मेरे तो हैं ही नहीं, उसी के हैं, अगर कोई आता है तो वो ले लेगा, लेकिन अगर आधा घंटे तक मैं इंतज़ार करती हूँ, अगर आधा घंटे में भी कोई नहीं आता तो मैं ये लड्डू गोपाल ले लूँगी, मैं यही सोचूँगी कि मुझे बांके बिहारी ने दिया है। और ऐसे कह के वो वहाँ पे बैठ जाती हैं। उनके हस्बैंड कहते हैं कि कविता ऐसे मत कर, क्या पता किसी के होंगे, तो वो कहती हैं कि मैं ज़बरदस्ती नहीं ले रही हूँ ना, मैं तो इंतज़ार कर रही हूँ, अगर कोई किसी के होंगे वो ले जाएगा, लेकिन अगर कोई नहीं आता है तो मैं इनको ले लूँगी, ऐसे कहती हैं। अब वो बैठे बैठे दस मिनट हो जाते हैं, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, फिर हो जाते हैं आधा घंटे। फिर वो वहाँ पे वो जो वो पुजारी टाइम वो होते हैं ना, मतलब वहीं पे जो होते हैं मंदिर के ही कर्मचारी, उनसे वो पूछती हैं कि यहाँ पे आपने देखा था या किसी ने यहाँ पे रख के गया है? तो वो बोली कि नहीं, ये बहुत देर से रखे हुए हैं, हम भी बहुत टाइम से देख रहे हैं इनको, ये यहीं पे ही रखे हैं, पता नहीं कौन रख के गया है, कौन भूल गया, ऐसे करके। तो जब उनको आधा घंटा रखे हुए हो जाते हैं तो वो कविता जी उनको गोदी में लेती हैं और अपने हस्बैंड से कहती हैं कि अब मैं नहीं मानती कि ये किसी के हैं, अब मैं मैं तो बस यही जानती हूँ कि ये मुझे बांके बिहारी ने दिया है, क्योंकि आज मैंने बांके बिहारी से झोली पसार के मैंने उनसे मांगे है कि आप मेरे घर आओ और मुझे भी सेवा का मौका दो। तो ऐसे कहती हैं और लड्डू गोपाल को वहाँ से ले आती हैं। अब क्या होता है कि जब ये लड्डू गोपाल को ले आती हैं और है तो घर में बहुत ही धूमधाम से, बहुत धूमधाम से उनकी मतलब उनका आगमन होता है और उनकी प्राण प्रतिष्ठा करवाती हैं कविता जी बहुत अच्छे से सत्यनारायण की कथा करवाती हैं, बहुत धूमधाम से करवाती हैं। लेकिन जो उनके परिवार का माहौल था ना, परिवार का मतलब कि उनके जो फैमिली में सास थी और नंद थी, वो जो थी तो उनको मतलब जब से लड्डू गोपाल लेके आई थी कविता जी, तो वो पूरे टाइम क्या करती थी कि ऐसे ऐसे हो गई थी, मतलब बावली टाइप की हो गई थी। उनके पूरे टाइम जो उनका है ना ध्यान सिर्फ उनके लड्डू गोपाल में रहता था, क्योंकि इतने सालों के इंतज़ार के बाद जो आए थे, कब से कविता जी इंतज़ार कर रही थी कि मुझे कोई लड्डू गोपाल दे, मैं मुझे भी सेवा का मौका मिले। तो वो बिल्कुल एक बच्चे की तरह, यहाँ तक कि ऐसा भी होता था कि इनकी ये जो सास हैं और इनकी नंद जो है ना, ये उनको बात करते हुए देखती थी, आपस में बात करती रहती थी। तो बल्कि ये सास नंद आपस में आती थी और बोलती थी पता नहीं पागल सी हो गई है, क्या हो गया है इसको, जब देखो तब अकेले रूम में बैठी रहती है और उससे बात करती रहती है, ऐसा क्या हो गया भाई कि अब तो हमसे ना तो बात करती ना तो इसके पास टाइम है, अब तो पूरे टाइम इसी में वो रहती है। अब क्या होता है कि हो जाते हैं कुछ टाइम लड्डू गोपाल को घर आए हुए। अब इनको जलन की वजह से सास नंद जो है ना, ये चिढ़ने लगती हैं अपनी बहू से और भाभी से। अब ये क्या करती हैं कि जब कुछ टाइम बाद जन्माष्टमी का मौका आता है तो ये एक हफ्ते से लड्डू गोपाल की बहुत अच्छे से तैयारी करने लगती है। मतलब उनकी पोशाक बनवाना और उनके लिए झूला, सब कुछ व्यवस्था, मतलब कि मेरे लड्डू गोपाल के पहले जन्माष्टमी है तो मैं बहुत अच्छे से धूमधाम से इनका आ, मतलब जन्माष्टमी मनाऊंगी, ऐसे करके। और।
बहुत अच्छे से तैयारी करने लगती हैं। तो एक दिन क्या होता है कि जो कविता जी हैं वो मार्केट जाती हैं और घर में ननद से और अपनी सासू माँ से कह के जाती हैं कि दीदी सासू माँ अब मैं थोड़ी मार्केट जा रही हूँ, आप दोपहर में अगर मैं लेट हो जाऊँ तो आप इनको भोग लगा देना। अब क्या था, अब वो तो चली जाती हैं मार्केट और है तो ये जो सास होती हैं और ये जो नंद होती हैं ये चिढ़ के क्या करती हैं कि इनके जो लड्डू गोपाल हैं ना, इनको क्या करती हैं कि जो इनका घर होता है वो आ, मतलब जो कॉलोनी होती है, कॉलोनी का लास्ट वाला जो मकान होता है ये इनका होता है और इनके मकान के साइड से ही खेत लगे होते हैं। तो ये इनके दिमाग के देखो खुरापात देखो, इतने शैतान दिमाग दोनों का कि इनके लड्डू गोपाल को उठाती हैं और खेत में जो झाड़ियाँ होती हैं तो उसमें उठा के डाल देती हैं कि ना ये लड्डू गोपाल रहेंगे और ना तो ये इस तरीके से मतलब पूरे टाइम इसमें लगी रहेगी। कम से कम घर में रहेगी तो घर में हम लोगों से भी बोलेगी, बताएगी और घर के काम करेगी। ये तो बिल्कुल नहीं तो कुछ दिन में ऐसे हंस हंस के वो कह रही थी कि मम्मी अगर हम ये लड्डू गोपाल को वहाँ पे नहीं करेंगे ना तो ये कुछ दिन में पागल हो जाएगी भाभी। और ऐसे करके वो लड्डू गोपाल को झाड़ियों में डाल देती हैं। अब क्या होता है कि जब शाम होती है और जब
कविता जी मार्केट से घर आ जाती हैं, घर में सब सामान रखती हैं, हाथ मुँह धुलती हैं, कपड़े चेंज करती हैं और है तो फिर आती हैं मतलब लड्डू गोपाल के पास कि चलो मैं देखूँ क्या कर रहा है लड्डू गोपाल। मतलब एक भाव होता है ना एक बच्चे वाला कि अब इतनी देर हो गई मुझे गए, अब देखूँ लड्डू गोपाल को कुछ भोग लगा दूँ। तो जैसे ही वो आती हैं लड्डू गोपाल के पास, देखती हैं तो मंदिर खाली, वहाँ पे उनके लड्डू गोपाल हैं ही नहीं। अब तो उनको लगता है कि हो सकता है मम्मी मंदिर वंदिर साफ़ की हूँ, कुछ की हूँ, मतलब एक एकदम से कैसे ऐसे भाव आ सकता है कि नहीं किसी ने वो कर दिया। तो अब क्या होता है कि जाती हैं वो अपनी ननद के पास और सास के पास और पूछती हैं कि माँ जी दीदी आपने लड्डू गोपाल को कहीं कुछ मतलब कहीं रखा है क्या, मंदिर से हटाया है क्या? तो वो बोलती हैं, साफ मना कर देती हैं दोनों की नहीं हम क्यों हटाएंगे। तो कविता जी तो बड़ी हैरान हो जाती हैं, बोली कि आप नहीं हटाएंगे तो फिर कौन हटाएगा, मैं तो मन मैं तो मार्केट गई थी सामान लेने और घर में तो और कोई आया नहीं, तो फिर लड्डू गोपाल गए कहाँ? तो वो कहती है हमें नहीं पता तेरे लड्डू गोपाल कहाँ गए और तू ऐसे क्यों पागलों जैसे हो रही है आजकल कि जब देखो तब लड्डू गोपाल, जब देखो तब लड्डू गोपाल। हम लोग हैं नहीं क्या, हम लोग इंसान नहीं हैं क्या, जो एक पत्थर की मूर्ति से पागलों जैसे लगी रहती है, जब देखो उससे बात करना, जब देखो उससे वो करना, इंसानों से बात कर, पत्थरों से बात मत कर, ऐसे कह के ताने देती हैं और है तो चली जाती हैं ऐसे कहते हुए दोनों सास सास और ननद निकल जाती हैं रूम से बाहर। और अब तो पूछो मत कविता जी की कैसी हालत होती है। कविता जी ही समझ सकती थी कि कितने सालों के इंतज़ार के बाद उनके उनके पास लड्डू गोपाल आए थे। कब से वो इंतज़ार कर रही थी कि लड्डू गोपाल की वो सेवा करेंगी। और ये कोई लड्डू गोपाल कोई साधारण लड्डू गोपाल नहीं थे, ये तो साक्षात बिहारी जी के प्रसाद थे जो कि कविता जी को मिला था। तो अब तो बहुत रोती हैं कविता जी की, मतलब पछताती हैं बहुत कि मैं मार्केट गई तो गई क्यों, क्यों मैं लड्डू गोपाल को छोड़ के गई। अब उनके मन में ये भी आता है कि ऐसा तो नहीं कि कोई बाहर से आया हो, वो तो सपने में भी नहीं सोच सकती कि उनकी जो सास नंद है तो वो भगवान के साथ ऐसा कर सकती हैं। वो मानती हैं इस बात को कि थोड़ी सा उनका नेचर वैसा है, लेकिन इतना गलत कर देंगे ये तो कभी वो सोच ही नहीं सकती। तो फिर वो जाती हैं, फिर से दोबारा जाती हैं कि पूछती हैं कि मम्मी जी मैं मेरे जाने के बाद कोई आया तो नहीं था, कोई मतलब मतलब बाहर से जो भी आते हैं, कोई कबाड़ी या प्रेस वाला या कोई भी कोई बाहर से इंसान कोई आदमी आया तो नहीं था। तो वो मना कर देती हैं कि नहीं बाहर से कोई कोई नहीं आया और कोई आया भी हो तो हमें नहीं पता, हम तो अपने रूम में थे, ऐसे कह के वो मना कर देती हैं। अब तो सरित उनकी कविता जी की पूछो ही मत कि ऐसी हालत हो जाती है। अब हस्बैंड शाम को आते हैं और कविता को रोते हुए देखते हैं, उनकी बड़ी बड़ी आंखें सूजी हुई, वो समझ जाते हैं कि कविता को ज़रूर कुछ हुआ है। वो पूछते हैं कि कविता क्या हुआ तुझे, ऐसे आंखें तेरी सूजी हुई क्या हुए। तो जैसे ही उसके हस्बैंड पूछते हैं कि तू रो रही है कि क्या तेरी आंखें सूजी हुई क्यों है, तो उनको बहुत तेज़ रोना आ जाता है और उनके गले लग के अपने हस्बैंड के बहुत रोती हैं, इतना रोती हैं कि उनका जो पूरा शर्ट था ना वो गीला हो जाता है, बहुत ज़्यादा रोती हैं। फिर वो उनके हस्बैंड जो हैं वो चुप कराते हैं और पूछते हैं कि बता तो बात क्या हुई। वो डर जाते हैं उनके हस्बैंड की ऐसा तो नहीं कि इसके मायके में कुछ हुआ हो या कि उसके पापा मम्मी की कुछ तबीयत ख़राब हो गई हो। तो वो पूछते हैं कि क्या हुआ बता तो। इतने में वहाँ से नंद और सास आ जाती है और कहती हैं कि नंद इनकी कहती है कि अरे भैया कुछ नहीं हुआ है, वो पागल हुई जा रही है, वो पत्थर की मूर्ति जो थी ना वो उसकी मिल नहीं रही है, पता नहीं कहाँ लड्डू गोपाल जो कहती है ये पता नहीं कहाँ चले गए, उसके लिए ये पगला रही है, ऐसी ऐसे कहते हुए और हंसने लगती है उसकी नंद। और, और उसके साथ साथ उनकी जो सास थी वो भी हंसने लगती है कि ये क्या क्या कर रही है, ये बिल्कुल पागलों जैसे, नहीं गुम गए गुम गए कोई बात नहीं दूसरे ले आना, ऐसे कह देती है इनकी जो सास है। अब वो कविता जी बहुत रोती हैं अपने हस्बैंड के मतलब गले से लग के बोलती हैं कि देखो तुमको पता है ना मैं कब से लड्डू गोपाल के लिए इंतज़ार कर रही थी, कब से था मुझे कि मेरे घर भी लड्डू गोपाल आए।
अब कविता जी पूरे घर में एक एक से बिल्कुल सुई के जैसे ढूंढती हैं कि कहीं तो लड्डू गोपाल दिख जाएं, कहीं तो मिल जाएं, लेकिन लड्डू गोपाल कहीं नहीं दिखते। ऐसे करते करते बहुत रात हो जाती है, सब लोग खाना खा लेते हैं, हाँ सास ननद मिलके खाना बना लेती हैं, सब खाना खा लेते हैं, लेकिन कविता जी कहती हैं कि जब तक मेरे लड्डू गोपाल नहीं मिलेंगे मैं खाना नहीं खाऊंगी। और उनके हस्बैंड बहुत समझाते हैं कि कविता कोई नहीं, अगर नहीं मिल रहे हैं कोई बात नहीं, हो सकता है कोई ले गया हो और है तो खाना खा ले, मैं दूसरे लड्डू गोपाल ले आऊँ ले आऊँगा। लेकिन कविता जी रोते हुए कहती हैं कि अगर अगर खुद से ही लाना होता तो मैं तो कब के मंगा ली होती तुमसे, लेकिन मुझे ये था कि मुझे कोई गिफ्ट करे तभी मैं लड्डू गोपाल रखूँगी। और वो लड्डू गोपाल कोई वैसे नहीं थे, वो लड्डू गोपाल को तो स्वयं बिहारी जी ने मुझे गिफ्ट किया था। ऐसे कह के बहुत रोती हैं और रोते रोते उनकी फिर नींद लग जाती है, बहुत रात हो जाती है। अब क्या होता है कि जब सो जाते हैं तो इनको रात में सपने में ऐसा लगता है कि जैसे एक छोटा सा बच्चा कहीं कांटे में, कहीं झाड़ियों में बहुत रो रहा हो और है तो बहुत उदास सा, बहुत सुंदर सा बच्चा, ऐसा लग रहा है जैसे बहुत सारी झाड़ी होती है ना और उसमें गिरा पड़ा हो, ऐसे उनको मतलब लगता है कि कोई बच्चा है। और ये सब देख के सपने में वो एकदम से जाग जाती हैं, उठ जाती हैं और अपने हस्बैंड को उठाती हैं कि मुझे ऐसा सपना दिखा, तो ये सपना क्यों दिखा। अब वो उनको नींद ही नहीं आती कि हे भगवान वो कौन बच्चा है, ऐसे झाड़ियाँ क्यों दिख रहा है। अब जैसे ही सुबह होती है, अब वो उनको तो ये था कि यहाँ पे मेरे घर के सामने और बगल में झाड़ियाँ हैं। अब उनको लगता है कि ऐसा तो उनको आभास हो जाता है कि ऐसा तो नहीं कि मेरा लड्डू गोपाल यहीं कहीं हो झाड़ियों में, मुझे बच्चा क्यों दिखा। तो उनके उनको समझने में देर नहीं होती कि बच्चा मतलब मेरा लड्डू गोपाल ही है, वो भी तो मेरा बच्चा ही है, मैं भी तो उनको अपना बच्चा जैसे ही मानती हूँ। अब क्या था कि अपने हस्बैंड से कहती हैं कविता जी कि यहाँ जितनी भी झाड़ियाँ हैं आ जाओ तुम भी देखो और मैं भी देखती हूँ। तो उनके जो घर के किनारे मतलब वो जो खेत था वहाँ की झाड़ियों में भी देखती हैं और सामने की झाड़ियों में भी देखती हैं, तो सामने पूरे में ढूंढ डालती हैं उनको कुछ भी मतलब सुबह छः बजे जैसे ही उजेला होता है ना वैसे उनको ढूंढना शुरू कर देती हैं, उनको कोई लड्डू गोपाल नहीं मिलते हैं सामने। अब वो कहती हैं कि देखो उस तरफ चलते हैं अपन। अब उस तरफ तो बाउंड्री थी, वहाँ जाने का तो कोई सवाल जाते ही नहीं बनता क्योंकि खेत बंद था, क्योंकि इनकी जो सास और नंद थी ना वो तो बालकनी से फेंकी थी लड्डू गोपाल को, और वह नीचे जाके तो फेंकी नहीं थे। तो अब वो अपने हस्बैंड से कहती हैं कि देखो ना तुम उस तरफ कूद के जाओ और वहाँ पे
वो जो झाड़ियाँ दिख रही हैं वहाँ प्लीज़ एक बार मेरे अंदर से मुझे ऐसा आभास हो रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई वो जो बच्चा दिखा वो मेरा हो सकता है लड्डू गोपाल हो। जब उसके हस्बैंड कैसे भी करके उस बाउंड्री को न, मतलब लांघ के जाते हैं उस तरफ और जब वो वहाँ पर ढूँढने लगते हैं तो देखो बिहारी जी की कृपा, जब उनको अपनी कृपा देनी होती है ना तो और तो कोई कितना भी अत्याचार कर ले, कोई कितना भी वो कर ले, वो अपनी कृपा बरसाने में देर नहीं करते हैं। और जब उनके हस्बैंड वहाँ जाते हैं, ढूंढते हैं, तो उनको उनके लड्डू गोपाल उन्हीं झाड़ियों में पड़े हुए मिलते हैं। और तो जैसे ही वो लड्डू गोपाल को उठाते हैं और बाउंड्री के इस पार कविता जी रहती हैं और वो उनके हस्बैंड कहते हैं, कविता कविता तेरे लड्डू गोपाल हैं। अब तो पूछो मत कि कविता जी की हालत कैसी हो जाती है। इतना धन्यवाद देती हैं अपने बांके बिहारी को, क्योंकि उन्होंने बांके बिहारी से कहा था कि बांके बिहारी देखो आपने ही दिया है और आप मेरे से छीनो मत, प्लीज़ कुछ भी करो, मुझे मेरे लड्डू गोपाल वापस कर दो। और ऐसे प्रार्थना की थी तो वो बहुत बहुत धन्यवाद देती हैं कि बांके बिहारी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मतलब मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती कि मैं कितनी खुश हूँ। और है तो उनके हस्बैंड हैं, वो लड्डू गोपाल को लेके आते हैं। अब कविता जी घर लेके आती हैं और उनको ठंडे पानी से बहुत नहलाती हैं, आगे थोड़ी देर डूबे रहने देती हैं ठंडे पानी में, फिर उनको चंदन का लेप करती हैं और पूरा दिन चंदन के लेप से रखती हैं, क्योंकि वो जो लड्डू गोपाल थे वो झाड़ियों में कांटों में पड़े हुए थे। तो इस भाव से अब वो क्या करती हैं कविता जी कि अब वो जहाँ भी जाती हैं, चाहे वो दस मिनट के लिए भी घर से बाहर निकल रही हैं तो तो भी वो लड्डू गोपाल को अपने साथ में ही लेके चलती हैं। तो ऐसी होती है लड्डू गोपाल की कृपा कि अगर हम उनसे कोई रिश्ता बना लेते हैं ना तो वो वो भी हमसे रिश्ता, कोई कितना भी कुछ कर ले, कितना भी चाह ले, लेकिन अगर उनकी कृपा है तो कोई कुछ भी नहीं कर सकता। वो अपनी कृपा हमेशा बरसाते रहे रहते हैं। अब ये सब चीज़ समझने में कविता जी को देर नहीं लगी कि ये सब कुछ किया जो है वो मेरी नंद और सास का है। तो वो कहती हैं कि माँ जी देखो, ऐसे ये बहुत समझाती है, बहुत वो कुछ करती हैं कि ये बहुत गलत बात है और ऐसा नहीं करना चाहिए, ये भगवान है साक्षात। तो उनकी भक्ति और ये सब चीज़ देख के उनके मन में भी, उनकी जो सास होती है, नंद होती है, उनके मन में भी लड्डू गोपाल के प्रति भाव आने लगता है और वो भी लड्डू गोपाल की सेवा करने लगती हैं और माफ़ी मांगती हैं अपनी भाभी से और अपनी बहू से कि माफ़ कर दे कविता, हमने ही ये गलती की थी। लेकिन कविता इतनी अच्छी बहू थी, इतनी अच्छी भाभी थी कि इस बात को कविता जी ने कभी किसी से नहीं कहा था। कभी ये मतलब कि बात कि वो अपने हस्बैंड से कहती हैं कि किसी से कहती, किसी से भी नहीं किया कहा और ये राज राज ही रहने दी।
और ऐसे वो फिर सास, बहू और ननद तीनों मिलके लड्डू गोपाल की भक्ति करने लगते हैं। पूरा परिवार भक्ति में हो जाता है। तो ऐसे होती है हमारे लड्डू गोपाल की कृपा। तो हमेशा लड्डू गोपाल से कोई रिश्ता बना के रखिए, जैसे कि कविता जी बनाई। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। राधे राधे।